तो गाइज़ अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सअप का जो एप्लीकेशन है वो ओपन नहीं होता है तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है। तो चलिए गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूं। तो यहाँ पे आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन आएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको मैनेज एप्लीकेशन पे क्लिक करनी है और यहाँ पे आपको सर्च बार पे क्लिक करना है, जिसके बाद यहाँ पे आपको लिखना है व्हाट्सअप। तो आप जैसे ही व्हाट्सअप लिखेंगे तो आपके सामने ये जो एप्लीकेशन है वो आ जाएगा, तो आपको उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको स्टोरेज पे जानी है और इसका डाटा आपको क्लियर कर लेना है। और उसके बाद गाइज आपको बैक आना है। बैक आने के बाद एप्लीकेशन परमिशंस पे आनी है और यहाँ पे आपको सारी की सारी परमिशंस को अलाउ कर लेनी है। और उसके बाद यहाँ पे आपको रेस्ट्रिक्ट डाटा यूजर्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों को इनेबल करना है और ओके कर देनी है। उसके बाद गाइज आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और यहाँ पे आपको एक बात का और ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको जो व्हाट्सअप का जो एप्लीकेशन है उसको प्ले स्टोर से आ, हर हर दिन मतलब कि जब भी अपडेट आता है तो आप उसको अपडेट करते ही रहिए, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आता है। तो इसी तरीके से गाइज़ आप जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।